फेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग उम्मीद है कि आप सभी बहुत अच्छे होगे जैसे किसी व्यक्ति की पहचान उसके अपने स्वभाव से उसके अपने व्यक्तित्व से होती है किसी और का स्वभाओ, किसी और का व्यक्तितु लेकर आप जीवन भर नहीं चल पकते उसी तरह किसी देश की पहचान होती है उसकी अपनी सभता, उसकी अपनी संस्वर्ची जी हाँ, यहाँ मैं बात कर रही हूँ नालंदा विश्विध्याले के बारे 19 जून 2024 कोदेश के पढ़ान मंत्री नरेंदर मोधी जी ने नालंदा विश्विध्याले की नीव रखी, नालंदा विश्विध्याले का उठगाटन किया आज वर्तमान समय में हम भारत के उजड़े हुए इतिहास को वापत से बनता हुआ देख रहे हैं इतिहास की गहराई में जाकर अगर हम देखते हैं तो भारत हमेशा से ही शिक्षा और ज्यान का केंदर रहा है अगर वर्तमान समय में हम कैम्बरेज और अप्सपोर्ट यूनिवर्सिटी के साथ नालंदा विश्विध्याले को कंप्यर करते हैं तो हम देखेंगे कि नालंदा विश्विध्याले हमेशा से ही उच्च सिखर पर रहाट देश विदेश से शात्र यहां पढ़ने आते थे इसकी स्थापना पांचवी सताब्दी में गुप्स काल में की गई थी दुनिया को जीरो की पहँचान कराने वाले आर्र भट इसी नालंदा विश्विध्याले के हेड पे आज बत्मान समय में हम देखते हैं Cambridge University और Oxford University को अगर Cambridge और Oxford जैसी उनिवरसिटी से नालंदा विश्विध्याले को कंपेर किया जाए तो नालंदा की टड़ी यहां की पड़ाई बेस्ट हुआ कर देती है नालंदा विश्व विद्धाले विश्व का पहला आवास यह परिसर था मतलब यहां कॉस्टल विवस्थाएं 19 जून 2024 को देश की प्रधान मंत्री नरिंद मोदी ने इसका उद्धाटन किया और कहा की नालंदा सत्य का उद्धोश करता है की आग की लप्टों ने भले ही पुस्तकें जला दी लेकिन ज्यान को नहीं मिटाये जा सकता नालंदा केवल नाम नहीं है एक पहचान नहीं है एक सम्मान है नालंदा एक मूल है मंत्र है गौरब गाथा है नालंदा के ध्वस्त ने भारत को अंधिकार से भर दिया था अब इसकी पुनर इस्थापना भारत के स्वर्णेम युग की शुरुआत है शिक्षा के बिकास से अर्थ व्यवस्था और संस्कृती की जड़े मजबूत होती नालंदा युनिवर्सिटी में कोरिया, जापान, चीन, इंडोनेसिया, पर्सिया और तर्की जैसे कई देशों से स्टुरेंट्स यहां पढ़ने के लिए आते थे इस युनिवर्सिटी में 10,000 चात्र एक साथ रहते थे दुनिया का एक मात्र ऐसा विश्विध्याले जहां आतर चात्र शिक्षा लेना चाते थे और ये एडमीशन इनको इतनी आसानी से नहीं मिलता था उसके लिए जैसे आज वर्तमान समय में एक इंटरेंस एक्जाम देना होता है उसी तरह से इनको पंडितों के समक्ष बैटकर एक इंटर्व्यू देना होता था अपनी नौलिज को बताना होता था कि ये कितने काबिल है नालंदा विश्व विध्याले में चिकिस्ता विज्ञान, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, गनित, खवोल विज्ञान जैसे कई विश्यों पर स्टड़ी करवाई जाती थी यहां बहुत दुस्त धानतों का अध्यन भी कराया जाता था खैरानी की बात तो ये है कि जिस समय देश में प्रिंटिंग मसीन भी नहीं थी, उस समय नालंदा की लाइब्रेरी में 90 लाख पांडू लिपियां थी पांडू लिपी का मतलब होता है हाँथ से लिखी हुई किताबें, यानि की प्रिंटिंग मसीन ना होते हुए भी यहां हाँथ से लिखी हुई 90 लाख किताबें नालंदा की विश्व द्ध्यालय में उसकी लाइब्रेरी में थी आप समझ सकते हैं कि 90 लाग किताबें वो भी हाथ से लिखी होई लेकिन बारवी सतागदी के अंत तक आत्रमन स्कारियों का आत्रमन होना भारत में स्टार्ट हो गया वक्तियार खिलजी भारत के ज्यान और भारत की संस्विती को देखकर खबरा गया वो समझ चुका था कि अगर भारत के ज्यान को खतम नहीं किया गया तो यहां इस्लामिक धर्म की स्थापना करना उसके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा और इसी तरह वक्तियार खिलजी ने नालंदा यूनिवर्सिटी को पूरी तरह से धस्त कर दिया पूरी तरह से खत्म कर दिया आप सोच सकते हैं इस बात को कि 90 लाख किताबों से भरी हुई लाइब्रेरी तीन महिने तक लगातार जलती रही हमारा ज्यान का भंडार जलकर खत्म हो गया और इस तरह से दुनिया का पहला विश्व विध्याले जलकर राख हो गया ये बहुत खुशी की बात है कि नालंदा विश्व विध्याले की नीव रखती गई है परंदू सोचने वाली बात ये है कि कितना सारा ज्यान, विज्यान, खगोल विज्यान, रसायन सास, भौतिक विज्यान, बायलोजी जैसे सबजेक्स जलकर राख हो गई इन्हें बापस नहीं लाया जा सकता, लेकिन हाँ, एक नए सरे से उस ग्यान को अरजित करने की कोशिश की जा सकती है